नमस्कार, आप देख रहे हैं deswa न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। एक तरफ जहां सरकार की तरफ से स्वास्थ्य व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए अरबों रुपए खर्च किए जाते हैं, कई योजनाएं बनाई जाती हैं और कई गांव में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का निर्माण कराया जाता है, वहीं दूसरी तरफ भागलपुर के जगदीशपुर का चांदपुर गांव, जहां पर स्वास्थ्य व्यवस्था की कुछ ऐसी हालत देखने को मिली। हर गांव में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बनाए जाते हैं जिससे गांव के लोग प्राथमिक उपचार करा सकें और स्वस्थ रह सकें। वहीं दूसरी ओर जगदीशपुर के चांदपुर का प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का रवैया काफ़ी उदासीन है। यहाँ डॉक्टर साहब तो छोड़िए, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की नर्स भी घड़ी देखकर दो घंटे के लिए आती हैं और अगर आपको किसी भी तरह की बीमारी हुई है तो वहाँ सभी बीमारी की एक ही दवा मिलती है, वह है vitamin B complex. Vitamin B complex यहाँ के लिए रामबाण दवा है। इस प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में सभी लोगों के लिए नर्स द्वारा एक ही दवा दी जाती है। जगदीशपुर चांदपुर का ये प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पंद्रह हजार आबादियों से घिरा हुआ है। तकरीबन दस मोहल्ले इससे सटे हैं जो यहाँ प्राथमिक इलाज कराने आते हैं, लेकिन सरकार का उदासीन रवैया यहाँ सीधे तौर पर देखने को मिलता है। न तो समय पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र खुलता है, न इसकी स्थिति सही है। जगदीशपुर के चांदपुर के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की स्थिति पूरी तरीके से लचर है।
इसको सुधार कीजिए। आप लोग कहिएगा तो आएगा।
कितने दिन से बंद पड़ा है ये?
कम से कम साल भर से तो डॉक्टर नहीं आता है, ऐसे नर्स आता है हफ्ता में एक दो दिन रहता है, दो, दो घंटा ऐसे लगभग खुलता है, वो हफ्ता में दो दिन बस, और फिर चले जाते हैं।
दवाई मिलती है?
दवा हल्का फुल्का जिसको कान में दर्द, चना में दर्द, दांत में दर्द, ऐसे जिसको रहता है दे देता है।
आइए आइए जल्दी आओ।
वो क्या डॉक्टर तो या कंप्यूटर है,
कहना है कि जरा से डॉक्टर को समझाना है और बराबर हॉस्पिटल को खोलना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ मरीज बहुत बूढ़ा सब आता है, ऐसे घूम के चल जाता है, देखता है हमेशा ताल, ताला लगा रहता है।
यूज करना है, बने रहता है।
यही विचार हम लोग का है पब्लिक का।
कितना दिन इसको कितना दिन ये बंद रहता है, खुला रहता है ये?
बंद देखिए कभी कभी आता है, दो घंटा तीन घंटा दो घंटा रहता है, बंद करके चल जाता है।
तो डॉक्टर कहाँ आता है? इस साल भर से तो डॉक्टर आवे नहीं करता है।
देखता है यहाँ का आम पब्लिक कुछ नहीं बोलता है।
वो तो नर्स ऐसे आता है, कंप्यूटर सपोर्टर एक घंटा दो घंटा खोल के चला जाता है दो तीन।
अब बात यही है कि।
यहाँ तो खुलता उलता नहीं है, तीन दिन खुलता है हफ्ता में, और नर्स वगैरह आती है और जो डॉक्टर वगैरह तो नहीं आता है
डॉक्टर
कि,
छः छः महीना से।
यहाँ डॉक्टर नहीं बैठते हैं।
नहीं छः महीना तो पहले बैठते थे लेकिन छः महीने से नहीं।
कितने कितना दिन खुला रहता है ये सब?
तीन दिन खुलता है वही तीन चार तीन घंटा लगभग खुलता है ग्यारह बजे से तीन बजे तक।
मात्र तीन दिन।
हाँ तीन दिन।
deswanews में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।